Good evening everyone, welcome again to Rao's Career Institute. चलिए फटाफट आज के सेशन को शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप्स में, उसके बाद फिर धमाल मचाते हैं। और आज का टॉपिक रहने वाला है oil seed crops. Oil seed crops में मेजर क्रॉप्स को हम डिस्कस करेंगे। एक करंट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे सबसे पहले तो current of, uh, point of view से, फिर जिस तरह से exam में पूछा जाता है important part of these all crops कौन कौन से हैं उसको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो ऑलमोस्ट मेजर क्रॉप्स को आज कवर कर लेंगे। ऑलमोस्ट वन आवर्स का क्लासेस हम रखेंगे। देखिए टू एंड हाफ क्लासेस की क्लासेस लगता है कि यार कुछ ज्यादा ही बड़ी हो जाती है, बट करें तो क्या करें, एक सब्जेक्ट एक दिन में तो एटलीस्ट अगर रिवीजन की बात कर रहे हैं तो रिवीजन तो ऑलमोस्ट टू एंड हाफ तो टाइम लगता ही लगता है। Good evening, good evening, good evening Ayush Jha ji, very good evening. चलिए प्लीज फटाफट शेयर कर दीजिए, उसके बाद में स्टार्ट करते हैं हम oilseed crops. देखिए oilseed crops की अगर बात करें, oilseed क्रॉप के प्रोडक्शन में, oilseed क्रॉप के प्रोडक्शन सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करने वाला स्टेट कौन सा है? Oil seed. कल हमने करंट डेटा देखा था ऑलरेडी, करंट जो हमने देखा था कल पल्सेस का और इन सभी का, oilseed प्रोड्यूस करने वाला स्टेट है राजस्थान, ठीक है। अच्छा, जनरली बात करें, पहले तो एमपी था, ऐसा कहां से हुआ? राजस्थान तो दूसरे नंबर पे था। सबसे ज्यादा oilseed प्रोड्यूस करने वाला स्टेट कौन सा था? राजस्थान, ये देखा होगा। बट एग्जैक्टली राजस्थान कौन सा है? सेकंड नंबर पे, सबसे पहले है एमपी। लेकिन राजस्थान फर्स्ट किसमें है? फर्स्ट बात करें तो फर्स्ट है मस्टर्ड एंड रेपसीड में। सबसे ज्यादा मस्टर्ड एंड रेपसीड प्रोड्यूस करने वाला स्टेट है राजस्थान। लेकिन ओवरऑल हम oilseed की बात करें जिसमें सोयाबीन, ग्राउंडनट एंड मस्टर्ड, ये तीनों तो मेजर क्रॉप्स आती हैं। और इनके बाद में अगर पर्टिकुलर क्रॉप वाइज बात करें, सबसे ज्यादा सोयाबीन प्रोड्यूस करने वाला स्टेट पहले एमपी था। सोयाबीन की हम बात कर रहे हैं, सोयाबीन में पहले स्टेट कौन सा था? एमपी। लेकिन अब एमपी हो गया है सेकंड, और फर्स्ट कौन सा आ गया है? महाराष्ट्र। लेकिन ग्राउंडनट की बात करें वहीं पे, ग्राउंडनट में सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करने वाला कौन सा है? गुजरात। पहले भी गुजराती था और अभी भी गुजरात है। और आपसे ये पूछा जाए कि इसकी प्रोडक्टिविटी कहाँ है, तो वो भी गुजरात ही है। किसकी? ग्राउंडनट की। अच्छा, एक्चुअल जब देखेंगे गुजरात और तमिलनाडु, इन दोनों की जो प्रोडक्टिविटी में डिफरेंस है वो माइनर डिफरेंस है। तो प्रोडक्टिविटी ऐसा तो है नहीं कि 10 साल से एक बार देखी जाती है, वो भी ओवरऑल ईयरली चेक की जाती है। तो कभी-कभी आप देखेंगे कि तमिलनाडु भी चली जाती है। क्यों? क्योंकि माइनर डिफरेंस है। जिस तरह से अभी इस बार मिल्क प्रोडक्शन में राजस्थान फर्स्ट रैंक पे है, आज तक कौन सा स्टेट था? यूपी। और डिफरेंस कितना है? माइनर डिफरेंस है। मिल्क में कितना डिफरेंस है? अगर मिल्क में हम बात करें, राजस्थान इंडिया का 15.05% मिल्क प्रोड्यूस करता है। कौन? राजस्थान। और यूपी कितना है? यूपी की बात करें तो 14.96% प्रोड्यूस करता है। इसलिए ये जो गैप अब बन चुका है ना, वो आपको बार-बार देखने को मिलेगा, कभी यूपी कभी राजस्थान। सेम एज अगर हम बात करें बच्चे किसकी, कॉटन की, कॉटन की, कॉटन में आपने देखा होगा कभी एमएच महाराष्ट्र, कभी गुजरात प्रोडक्शन में फर्स्ट रैंक पे। सेम एज अब अगर आप देखोगे, क्यों? क्योंकि इसके जो प्रोडक्शन में माइनर डिफरेंस होता है ना, तो वो स्टेट फ्लैक्चुएट करते हैं। पहले वेजिटेबल प्रोडक्शन में वेस्ट बंगाल था, अब वेजिटेबल प्रोडक्शन में यूपी है। तो ये क्यों डिफरेंस आता है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो डिफरेंस होने का रीजन ये है कि सीजन हो, इस बार अगर फॉरकास्टिंग की गई है मानसून के लिए कि इस बार अच्छी मानसून या बारिश होगी, तो महाराष्ट्र के जो लोग हैं वो किसको ग्रो करते हैं? शुगर केन को। क्योंकि सबसे नेक्स्ट सेकंड नंबर की बात करें तो महाराष्ट्र शुगर केन प्रोड्यूस करता है। फिर बात करें rice में भी अच्छा खासा है। और अगर ये कहा जाए कि इस बार बारिश ही नहीं होगी तो वो लोग कॉटन ग्रो करते हैं। तो हर स्टेट का यही रोल होता है। अगर डिफरेंट ट्रेजेडी और रेनफॉल की अगर बात की जाए तो पहले वेस्ट बंगाल में क्योंकि वाटर अच्छा है और तो आपको भी पता है कि सबसे ज्यादा एसिडिक सॉइल कहाँ है, वेस्ट बंगाल में, क्योंकि जहाँ वाटर ज्यादा है वहाँ पे सॉइल एसिडिक फॉर्मेट होगा ही होगा ही, तो 100% है। तो ये फ्लक्चुएशन है। अब बात करते हैं सबसे पहले हम तो क्रॉप की, और सबसे major crop which is groundnut. कौन सा स्टेट है प्रोडक्शन में? गुजरात। आप वही बात करें प्रोडक्टिविटी में, तो प्रोडक्टिविटी में आप कहीं पे देखेंगे तमिलनाडु और कहीं पे देखेंगे गुजरात, बट हर साल ये डिफरेंट माइनर डिफरेंस है, तो वो चेंजेस देखने को आपको मिलते हैं और वो करंट डेटा में आपको प्रॉपर सब कुछ मिलेगा। Good evening Shivam, good evening बच्चे, प्रॉपर देखने को मिलेगा। जो भी डिफरेंस अभी अगर आया हुआ है तो वो सब आपको मिलेगा। बात करते हैं ग्राउंडनट की। ग्राउंडनट, अच्छा कॉमन क्रॉप की बात कर रहे हैं। इंडिया में सबसे ज्यादा एरिया में कौन सा ऑयल सीड क्रॉप ग्रो किया जाता है, वो है सोयाबीन। बट सोयाबीन में ऑयल कंटेंट कम होता है, तो ऑयल सीड्स की बात पूछी जाए which is soybean, clear. But अगर प्रोडक्शन की बात किया जाए कि सबसे ज्यादा किसका ऑयल कंज्यूम किया जाता है, हाईएस्ट कंज्यूमिंग कंज्यूम किया जाने वाला ऑयल और प्रोडक्शन किया जाने वाला ऑयल कौन सा है, तो वो मस्टर्ड है। लेकिन मस्टर्ड के प्रोडक्शन की बात करोगे तो वहीं पे कौन से रैंक पे है, थर्ड नंबर पे है, सेकंड रैंक पे ग्राउंडनट है। तो सोयाबीन सबसे ज्यादा ग्रो किया जाता है, सबसे ज्यादा सीड का प्रोडक्शन होता है, फिर भी उसको हम कंज्यूम थर्ड रैंक पे करते हैं। उसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि आप भी जानते हो सोयाबीन के अंदर सबसे कम ऑयल कंटेंट होता है विच इज 26% और प्रोटीन कंटेंट होता है 46%। बाकी ऑयल कंटेंट की बात करें, मस्टर्ड ले लीजिए आप, ग्राउंडनट ले लीजिए, अराउंड 46 टू 50% ऑयल कंटेंट होता है। इसलिए सबसे ज्यादा कंज्यूम किया जाने वाला ऑयल कौन सा है? Very good evening, very good evening all. सबसे ज्यादा कंज्यूम किया जाने वाला ऑयल है मस्टर्ड एंड रेपसीड, और सबसे ज्यादा अगर सीड प्रोडक्शन की आपसे पूछा जाए वो है सोयाबीन। इंडिया में सबसे ज्यादा सोयाबीन। तो ग्राउंडनट की बात करें, इसका production second rank to third rank पे आता है, प्रोडक्शन और कंजम्पशन में, कंजम्पशन में सेकंड और प्रोडक्शन में थर्ड रैंक पे। गुजरात सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करने वाला है। अगर कभी आपके दिमाग में ऐसा ना, अगर याद ना रहे तो एक चीज याद रखिएगा, जिस स्टेट में लोमी और सैंडी सोइल होगी, सैंडी टू लोमी सोइल होगी, सैंडी सोइल ये प्रीफर करता है क्योंकि ये नट का मतलब, ग्राउंड का मतलब ग्राउंड सरफेस, ग्राउंड के नीचे लगने वाला फ्रूट जिसको हम नट बोलते हैं, तो इसको फैलने के लिए, ग्रोथ करने के लिए ल्यूज सोइल की रिक्वायरमेंट होती है। और ल्यूज सोइल कहां होती है? राजस्थान में, और कहां मिलेगा? गुजरात में। लेकिन आपने देखा कि तमिलनाडु में इसके प्रोडक्शन ठीक ठाक होता है और प्रोडक्टिविटी में सबसे ज्यादा है, क्योंकि तमिलनाडु समुद्र सी लेवल के पास में होता है, समुद्र के पास में है तो वहां पे सैंडी सोइल ऑलरेडी है, और सैंडी सोइल है तो प्रोडक्शन भी अच्छा है, टेम्परेचर भी हाई है, और मस्टर्ड ये ग्राउंडनट के सीजन का क्रॉप है, ये ऑलमोस्ट खरीफ सीजन का क्रॉप है, इसलिए वहां का प्रोडक्शन होना लाजमी है। लेकिन प्रोडक्टिविटी की प्रोडक्टिविटी होना भी लाजमी है। लेकिन आप कहें कि महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र के अंदर प्रोडक्शन नहीं देखने को मिलता, ब्लैक सॉइल सबसे ज्यादा वहां पे देखने को मिलती है। चलिए साइंटिफिक नेम क्या है बात करें, यहाँ पे अरेकिस हाइपोजिया। हाइपो का मतलब कल भी देखा था, टू टाइप के जर्मिनेशन होते हैं, हाइपोजियल और एपिजियल। हाइपोजियल का मतलब क्या हुआ, हाइपो का मतलब क्या हुआ, हाइपो का मतलब होता है बिलो द ग्राउंड, हाइपो मतलब हो गया बिलो द ग्राउंड। तो हाइपोजियल नाम क्यों रखा गया? हाइपो मतलब the nut which is grow below the ground, ground के नीचे जो लगता हो, इसलिए इसका नाम हाइपोजियल रखा गया। अगर ऑप्शन में ना मिले तो हाइपो तो याद रहेगा ही रहेगा आपको। क्लियर। फैमिली कौन सी है? लेग्यूमिनेसी फैमिली। और लेग्यूमिनेसी फैमिली के सभी प्लांट में एक्सेप्ट सिंगल वन कौन सा है? आप बात करेंगे राजमा। राजमा के वो राजमा भी लेग्यूमिनेसी फैमिली में आती है, लेकिन राजमा के रूट्स में नॉड्यूल्स नहीं होते, और नॉड्यूल्स नहीं होते तो उसके अंदर बैक्टीरिया नहीं होते, और बैक्टीरिया अगर नहीं होंगे तो वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम ही नहीं करता। इसलिए राजमा में जो रिक्वायरमेंट ऑफ नाइट्रोजन होती है वो 120 किलोग्राम होती है, just equal to wheat. Clear. But जितने भी लेग्यूमिनेसी क्रॉप्स हैं उसमें नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट आप देखेंगे 20 किलोग्राम नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट होती है। क्यों रटना है यार हमें? क्योंकि पल्सेस क्रॉप्स मतलब लेग्यूमिनेसी फैमिली की जितने भी प्लांट्स हैं उनमें रूट्स में नॉड्यूल्स होते हैं, नॉड्यूल्स में क्या होते हैं? बैक्टीरिया होते हैं। नॉड्यूल्स किस तरह के देखने को मिलेंगे आपको? रूट्स होगा, रूट्स में छोटी-छोटी गांठें होती हैं, इन गांठों में बैक्टीरिया होता है। अब आप कहेंगे कि ग्राउंडनट में और सोयाबीन में कौन सा बैक्टीरिया होता है? तो राइजोबियम जैपोनिकम, जैपोनिकम, इन दोनों क्रॉप्स में राइजोबियम जैपोनिकम स्पेसीज का बैक्टीरिया देखने को मिलता है। चलिए बात करें, number of chromosome is 40, Brazil is the origin जिसको साउथ अमेरिका है, एंड फ्रूट टाइप को बोलते हैं लोमेंटम। इसके फ्रूट को किस टाइप का है? लोमेंटम टाइप का फ्रूट है। सीड को जनरली यहाँ पे इसके अंदर दो सीड हैं तो आप इसको कहेंगे कर्नेल। वो तो हर सीड को कहा जाता है, डिफरेंस क्या है? कोई खास डिफरेंस नहीं है, है ना। ठीक है, चलिए प्लीज फटाफट इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा यार, है ना। इंटरेस्ट तभी आएगा जब मैक्सिमम लोग जुड़े, और है ना खुशी तभी मिलेगी कि इस क्लास का बेनिफिट बहुत ज्यादा लोगों को हो रहा है, तभी इंटरेस्ट आएगा। और कम्युनिकेट करने में भी आंसर दे रहे हो आप फटाफट, है ना, अपने डाउट्स को पूछ रहे हो, सब तभी इंटरेस्ट आता है। तो प्लीज थोड़ा सा इसको मेंटेन करके रखें। पॉलिनेशन कैसा है? सेल्फ पॉलिनेशन, अपने आप पॉलिनेशन होगा। मतलब ये फ्लावर जब देख रहे हैं, इसी फ्लावर के अंदर मेल और फीमेल है। अच्छा, होता है सभी में होता होगा, सभी में तो नहीं होता, लेकिन जिनमें है, लेकिन जिनमें मेल और फीमेल एक ही फ्लावर में है, क्या ये कंफर्म है कि वो सेल्फ पोलिनेटेड होते हैं? नहीं जी, बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं होते? क्योंकि मेल और फीमेल की मैच्योरिटी भी सेम टाइम में होना जरूरी है। क्लियर। दूसरी चीज, मेल और फीमेल की लेंथ, हाइट, मतलब हाइट, उसकी हाइट भी सेम होना जरूरी है, क्योंकि आप देखते हैं मेल की हाइट क्या रहेगी, छोटी, और फीमेल की हाइट हो गई, फीमेल की हाइट हो गई ज्यादा। तो जो पोलेन है वो फीमेल पार्ट पे कैसे जा सकते हैं? नॉट पॉसिबल। बट हाँ, तो इनके लिए अलग-अलग टर्म यूज किए जाते हैं, वो भी हम सब चीजें डिस्कस किया जाएगा। प्रोटीन कंटेंट होता है 20 से 26। मैंने भी कहा था आप लोगों को कि जितने भी पल्सेस क्रॉप में उतने प्रोटीन कंटेंट ऑलवेज 20 से 25 के बीच में ही रहता है। सीरियल क्रॉप्स में प्रोटीन कंटेंट रहता है 10 से 12, क्यों रटना है, लेकिन एक क्रॉप को छोड़कर विच इज rice, rice में 6% होता है, 6 टू 7%, बाकी क्यों रटना है। यहां बात करेंगे जितने भी हमारे पल्सेस क्रॉप्स हैं, पल्सेस क्रॉप्स में वो प्रोटीन कंटेंट 20 से 25 रहता है। और हम बात करें ऑयल सीड, ऑयल सीड के अंदर भी ऑलमोस्ट यही रहता है, बट एक क्रॉप जो कि हमारी है सोयाबीन, उसमें सबसे ज्यादा वो एक्सेप्शनल क्रॉप है, उसमें होता है ना कितना 46% सबसे ज्यादा। इसलिए आप सोया भी, सोया का जो केक होता है उससे बनाई हुई हम सब्जियां बनाते हैं, क्योंकि उसमें हायर प्रोटीन होता है, और हायर प्रोटीन होता है इसलिए उसको कहा जाता है मीट ऑफ पुअर्स, गरीब का मांस के रूप में जाना जाता है। वेजिटेबल मीट नहीं, meat of poors, vegetable meat तो काउपी को जाना जाता है। क्लियर? चलिए जी, ऑयल कंटेंट कितना होता है? 47, 49 अराउंड हम बात करें तो 46 अराउंड इसके अंदर होता है। अच्छा, अब आराम से आप क्या कर रहे हैं, ग्राउंडनट खा रहे हैं। ऐसा होता होगा, बहुत बार होता है हमारे साथ, सबके साथ ही होता है, हम ग्राउंडनट खा रहे होते हैं और कभी-कभी जैसे ही खत्म हुआ, लास्ट जो ग्रेन आता है, लास्ट जो दाना होता है, कर्नेल होता है, जैसे ही हमने उसको खाया एकदम से कड़वा लगता है, मतलब पूरा हमारा मुंह खराब हो गया। वो रीजन क्या है उसका कड़वा लगने का? क्योंकि उसके अंदर क्या होती है, टॉक्सिन होती है। उसको क्या नाम दिया गया? एफ्लाटॉक्सिन। एफ्लाटॉक्सिन क्यों प्रोड्यूस होती है? जब ग्राउंडनट को 12% से ज्यादा अगर उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट है और हमने उसको स्टोर किया, 12 से ज्यादा अगर मॉइस्चर कंटेंट है उसको स्टोर किया, तो उसके अंदर क्या देखने को मिलेगा? फंगस देखने को मिलेगी। कौन सी फंगस? जो एफ्लाटॉक्सिन प्रोड्यूस करती है, एस्परजिलस फ्लेवस फंगस देखने को मिलेगी, तो उसकी वजह से उसमें टॉक्सिन प्रोड्यूस हुआ है। क्लियर? सेलिंग परसेंटेज 75 और जर्मिनेशन, कौन सा जर्मिनेशन होता है? हाइपोजियल जर्मिनेशन इसमें देखने को मिलता है। क्लियर? गुजरात सबसे फर्स्ट रैंक पे, फिर राजस्थान, फिर तमिलनाडु। इसके लिए इंस्टीट्यूट कहाँ है? Directorate of groundnut research institute Gujarat में। एंड ऑल इंडिया कोऑर्डिनेटेड जो प्रोजेक्ट uh, कहां पे चलाया गया है ग्राउंडनट के लिए, ऑब्वियसली वो भी गुजरात में ही है। आईबीपीएस में पूछा गया क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, ऑयल कंटेंट कितना होता है, विच इज 45 से 58 के बीच में, जो ऑप्शन है उसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है उसके बारे में। क्लियर? यहां पे आप देख रहे हैं जो ग्राउंड नट दिख रहे हैं उसमें फंगस लगा हुआ है। फंगस कौन सा है? जो एफ्लाटॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, एस्परजिलस हमने ऑलरेडी ये डिस्कस किया। टॉक्सिन है ना, बीटरनेस जिसके अंदर देखने को हमें मिलती है। मॉइस्चर कब, जब मोर देन 8% से ज्यादा मॉइस्चर कंटेंट हो तब। अच्छा, इससे क्या-क्या देखने को मिलता है, इसमें ट्यूमर हो सकती है, लीवर डैमेज हो सकता है, तो ये प्रॉब्लम्स मोस्टली देखने को हमें फेस करने को मिलती है। न्यूट्रिएंट क्वांटिटी की बात करें, प्रोटीन क्वांटिटी हमने ऑलरेडी डिस्कस किया अराउंड 20 से 25, परसेंटेज। एंड then इसमें विटामिन ए एंड बी होता है, लेकिन बी ट्वेल्व नहीं होता, और यही आपका नाबार्ड में पूछा गया था which vitamin is not present. हमें पता है कि बी तो अच्छा खासा होता है, लेकिन बी ट्वेल्व इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है भैया। क्लियर। नेक्स्ट बात करें, इसका सबसे जो कॉमन फैक्टर है वही बात करेंगे, क्योंकि इतना टाइम है नहीं रिवीजन में, 3 से 4 क्रॉप हमें करनी है। बात सबसे ज्यादा इसके अंदर, इसके केक में हाईएस्ट नाइट्रोजन कंटेंट होता है, जो कि किसी के भी केक में नहीं होता। वो बार-बार पूछा जाता है कितना परसेंटेज होता है, 7 टू 8%, और EXAM में आपके 7% जितने भी पेपर्स बने उनमें 7% देखने को मिलता है। मतलब पेपर अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो क्लियर। फॉस्फोरस 1.5 एंड 1.2% पोटेशियम देखने को मिलता है। प्रोटीन इन केक 45 से 48%। क्या प्रोटीन किसमें, केक में। वैसे प्रोटीन कितना होता है, 20 से 25% प्रोटीन देखने को मिलता है जनरल केक के अंदर। क्लियर। बात करें क्लासिफिकेशन से, तो देर आर टू टाइप की ग्राउंडनट होती है। एक वो होती है जो आ, किस टाइप से, फैलने वाली, मतलब स्प्रेडिंग टाइप जिसको हम कहा, आ, कहते हैं। एक होती है बंच में, बंच टाइप मतलब प्लांट जो दिखेगा आपको खड़ा दिखेगा और उसके लोअर सरफेस पे सबसे ज्यादा आपको कर्नेल देखने को, फ्रूट देखने को मिलेंगे। तो एक इसको क्या कहा जाता है जनरली, इरेक्ट टाइप या बंच टाइप या स्पेनिश टाइप कहा जाता है। आर आर बी एसओ में भी ये क्वेश्चन आया था, और दूसरी मैं कहूं पंतनगर यूनिवर्सिटी पीजी एंट्रेंस में 2020 में भी क्वेश्चन पूछा गया था कि, अ, कौन सी Spanish type, mostly Spanish type groundnut, अ, होती है, उसका सीड रेट कितना होगा। क्लियर। तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है, Arachis hypogaea species fastigiata. Clear. Short duration की क्रॉप होती है, अर्ली मैच्योरिटी होती है, हाई यील्ड प्रोड्यूस करती है, हाई जर्मिनेशन परसेंटेज होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अंदर डोमेंसी नहीं होती। डोमेंसी से रिलेटेड भी बहुत बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डोमेंसी दैट मींस अगर हमने हार्वेस्टिंग किया और हार्वेस्टिंग के जस्ट बाद हमारा, आ, हमें रिक्वायरमेंट है सीड की, तो क्यों ना यार इसी सीड को हम यूज कर लेते हैं दोबारा सोविंग के लिए। लेकिन 2 महीने तक, दैट मींस 45 से लेकर 60 डेज तक इसका सीड जर्मिनेट नहीं होता। लेकिन कौन सी का जर्मिनेट नहीं होता, स्प्रेडिंग टाइप की, फैलने वाली का सीड जर्मिनेट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? उसके अंदर केमिकल कंपोजिशंस हायर होते हैं जो एक्सहिबिट कर, इनहिबिट करते हैं किसको, जर्मिनेशन को। मतलब केमिक डोरमेंट होने की रीजन क्या क्या हो सकता है? केमिकल उसके अंदर हो सकते हैं, या उसका सीड कोट हार्ड हो सकता है तो ऑक्सीजन प्रॉपर सप्लाई नहीं होगा, हो सकता है मॉइस्चर कंटेंट कम होगा, तो बहुत से हो सकते हैं जर्मिनेट ना होने के, लेकिन डोरमेंट का केमिकल कंपोजिशन इसका मेन पार्ट है। तो ये प्रोक्यूम्बेंस, अरेकिस हाइपोजिया सब स्पेसीज प्रोक्यूम्बेंस। आवाज आ रही है मेरी प्रॉपर? एक बार यस बोलिएगा, आवाज आ रही है या नहीं? चलिए जी, नेक्स्ट वन इज, तो ये क्या लॉन्ग ड्यूरेशन, इसका ड्यूरेशन होता है अराउंड 120 से लेकर वन, अ, 110 से 120 तक इसका ड्यूरेशन होता है। मैच्योरिटी भी इसकी लेट होती है, क्लियर। ये डॉर्मेंट टाइप की होगी और यील्ड भी कम होता है, स्प्रेडिंग टाइप। अब आप एक बात ये समझिए इस कॉन्सेप्ट को, अगर कोई प्लांट ज्यादा दूर तक फैलता है और कोई प्लांट कम दूर तक इस एरिया कम कवर करता हो, वो हाइट में ज्यादा, क्लियर। तो ज्यादा दूर में फैलने वाला मतलब मोर एरिया कवर करने वाला प्लांट आप एक हेक्टेयर में कम लगा सकते हो या ज्यादा लगा सकते हो कंपेयर टू वो टाइप ऑफ प्लांट जिनकी हाइट ज्यादा हो, पतले हो, तो कौन सा लगा सकते हो? चलिए इसको दूसरे तरीके से समझते हैं। अगर जनरली आप कार की पीछे वाली सीट पे बैठे हो और मोटे-मोटे से है ना आदमी, एक या दो ही आ सकता है, वैसे होती है सीट चार की, लेकिन हो तीन से ज्यादा तो आ ही नहीं सकते। और अगर पतले पतले हो, छोटे हो, बच्चे टाइप के हो, तो उसमें पाँच छह सात भी आप फिक्स कर लेते होंगे, और ऐसा होता भी है, जाहिर सी बात है। तो जो प्लांट जो कम एरिया कवर करता है उसकी सीड रेट ज्यादा होगी, यस या नो, सीड रेट उसकी ज्यादा होगी। और जो प्लांट फैल रखा है उसकी सीड रेट क्या होगी, कम, क्योंकि नंबर ऑफ सीड हमें कम चाहिए। तो एक सीड रेट का जो कॉन्सेप्ट है कंफ्यूज करता है, वो आपका क्लियर याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करें, आ, किस टाइप का प्लांट है, ट्रॉपिकल प्लांट है, दैट मींस हाई ह्यूमिडिटी और high temperature is required. C three plant, D N P, day neutral plant, इसको इसीलिए आप किसी भी सीजन में ग्रो कर सकते हो, रबी, खरीफ एंड जायद तीनों सीजन्स में, क्योंकि अगर ये कहता है कि मुझे एट आवर्स के लिए अगर सनलाइट दोगे तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, टेन के लिए दोगे तो भी नहीं, फोर्टीन के लिए दोगे तो भी नहीं, इसलिए टेम्परेचर जरूर ज्यादा चाहिए तो आप कहीं पे भी इसको ग्रो कर सकते हैं, बट बेशर्ते कि अकॉर्डिंग टू, अ, इसकी, उम, इसको सोइल जरूरी है, तो सोइल सैंडी सोइल होना ये माँगता है जी। चलिए बात करें कॉमन ऑप्टिमम टेम्परेचर 26 से 30, but we talk about the vegetation growth के लिए, और तो ये 26 से 30 वेजिटेशन ग्रोथ के लिए है, और बात, बात 24 से 28 रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के लिए, 30 से 34 मैक्सिमम पॉड ग्रोथ के लिए। तो इस तरह के जो क्वेश्चंस है ना वो ज्यादा बैंकिंग फॉलो करता है। और ऑप्टिमम पूछा जाए आपसे कि ऑप्टिमम क्या है, तो पहले तो अगर कभी याद ना रहे तो ये चीज याद रखिएगा, 30 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस ऑप्टिमम रहता है सभी खरीफ क्रॉप का। एक तो ये याद रख लीजिए, कभी किसी में 28, किसी में 30, 32 मैक्सिमम यही रहता है। कुछ क्रॉप्स का 35 चला जाता है, इससे ज्यादा नहीं जाता, लेकिन 90% क्रॉप का आप 30 से लेकर 32 ऑप्टिमम रखिए, जो कि ज्यादातर पीजी एंट्रेंस लाइक या हम कहें वहीं पे स्टेट लेवल की एग्जाम्स में ज्यादा इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। क्लियर? चलिए जी, flowering opening and their number of, अगर क्या है लाइट इफेक्टेड है और क्लाउडीनेस है तो फ्लावरिंग और मोस्टली इसकी ग्रोथ क्या होती है, इफेक्ट होती है। ये क्रॉप सबसे ज्यादा खरीफ सीजन की है, आप देखेंगे डे न्यूट्रल है, लेकिन किस सीजन की है, खरीफ सीजन की। मोस्टली बात करें कि लाइट टेक्सचर सोइल इसको जरूरी होता है ताकि पैग अच्छे से पेनेट्रेट कर सकें। अब ये पैग होते क्या हैं, वही पैग होते हैं जो शाम को लगाए जाते हैं? नहीं जी, पहले तो इस यहीं पे देख लेते हैं हम पिक्चर में, एक मिनट, हमने पहले भी देखा था, आई होप हमें मिल जाए पैग, नहीं मिलेंगे, आगे मिलेंगे हमें। पैगिंग प्रोसेस 100% होगा, यहां पे देखिएगा। देखिए सोइल, सैंडी सोइल क्यों चाहिए हमें, रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि जब फ्लावरिंग के बाद में पैगिंग प्रोसेस होती है जो सोइल में जाकर सोइल को पेनेट्रेट करती है और सोइल में नट लगता है। तो अगर हार्ड सोइल होगी, टफ सोइल होगी, तो उसमें पैग अंदर एंटर कर सकता है, नॉट पॉसिबल। जितना लूज होगी, सॉफ्ट होगी, उतना ही पॉसिबल है कि इजीली पेनेट्रेट कर सकेगा और अंदर पोर्ट्स ग्रोथ कर सकेंगे। तो ये पैगिंग है जिससे एंटर करता है और उसके एंड पॉइंट पे क्या देखने को मिलेगा, पॉट, जिसको हम कहते हैं फ्रूट कहा जाता है। क्लियर? अब एक कॉमन क्वेश्चन इसे बार-बार पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी स्टेज है जिस पे वीडिंग नहीं करनी चाहिए, तो एट द टाइम ऑफ किस पे, पैगिंग स्टेज पे कभी भी वीडिंग नहीं करनी चाहिए। बोला क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, अगर इस प्लांट को उठा दिया और उस टाइम वो पेनेट्रेट कर रहे थे सोइल को, सोइल को अगर वो पेनेट्रेट कर रहे थे और आपने उसको बाहर निकाल दिया तो दोबारा नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि आप उसमें देख रहे हैं स्मॉल लेवल पे फ्रूट का इनिशिएशन हो चुका है। आ, सत्येंद्र रावत जी गुड इवनिंग बच्चा, good evening, very good evening. चो Very good evening to all. Clear? तो पैगिंग प्रोसेस के टाइम पे ना तो हमें क्या करनी चाहिए, वीडिंग करनी चाहिए। उस टाइम क्या होना चाहिए, प्रॉपर सॉइल में मॉइस्चर भी होना चाहिए। क्लियर? और सॉइल कैसी होनी चाहिए, सैंडी सॉइल मोस्टली जरूरी इसके लिए होता है, ब्लैक सॉइल के इसके लिए सुटेबल नहीं है। बात करें सीड रिक्वायरमेंट की, तो हमने देखा फैलने वाली स्प्रेडिंग टाइप की, वही बात कहे कि एक कार में हम जनरली अगर ज्यादा साइज ज्यादा है उनकी तो चार की जहाँ कैपेसिटी है सिटिंग की बैक सीट पे, तो हम दो या तीन, मैक्सिमम तीन या दो ही बिठा सकते हैं। तो यहाँ जब प्लांट स्प्रीड करता है, मतलब फैलता है, तो ज्यादा एरिया कवर करता है, तो सीड रेट है 80 से 100। और बंच टाइम में जो पतला प्लांट होता है वो हाइट में ज्यादा रहता है, फैलता कम है, तो 100 से 25। सीड की सोविंग डेप्थ कितनी होती है, 5 सेंटीमीटर। ये भी आपको कभी नहीं रटना। क्यों नहीं रटना? क्योंकि जब सीड की कॉमन साइज हो, कॉमन साइज में आप क्या समझते हैं, wheat से ज्यादा, wheat और wheat से ज्यादा अगर सीड की साइज हो तो उसको ऑलमोस्ट हम रखते हैं 4 से 5 सेंटीमीटर ही। अब आप समझ लिए गेहूँ और rice से, rice और उससे ज्यादा हो तो 4 से 5, बिल्कुल ही नहीं रटना। क्लियर? अगर उससे कम है तो कितना रखेंगे, 2 से 3। आप बोलेंगे इस टाइप के सीड कौन से हैं, इस टाइप के जनरल सीड है, मस्टर्ड का आपने देखा होगा, बाजरा का आपने देखा, तो उनका छोटी साइज है तो ज्यादा गहराई तक हम उसको नहीं रखते। लेकिन एक ऐसी क्रॉप है जिसके बारे में बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है, which is ग्राम। अब वो ग्राम क्या है, एक्सेप्शनल केस है जिसमें 8 सेंटीमीटर डेप्थ में हमें सोविंग करना पड़ता है चना को। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि इसको अगर हमने ज्यादा, अ, डेप्थ में नहीं रखा तो इसमें विल्ट डिजीज होने के चांसेस सबसे ज्यादा हो जाते हैं और हमें विल्ट से प्रोटेक्ट करना है। इसीलिए आपको क्या ग्राम का याद रख लीजिए 8 सेंटीमीटर, बाकी कॉमन का लाइक wheat, rice और अदर आपकी क्रॉप से जिस साइड का सीड है उसको 4 से 5 और बाकी को 2 से 3। लेकिन आप वही वेजिटेबल प्रोडक्शन पे जा रहे हैं, vegetable like tomato, chilli, brinjal, इनका सीड जब देखेंगे तो बहुत पतला होता है, उनकी साइज हम, अ, डेप्थ रखते हैं मिट्टी में 1 से 2 सेंटीमीटर। ये सेगमेंट है आपका। Spreading variety plant to plant 60 centimetre और pla-, अ, row to row 60 centimetre, plant to plant 10, वहीं बंच टाइम में 45, लेकिन फ्लैट बेड अगर मेथड से हम लगा रहे हैं तो 30 और रबी सीजन में लगा रहे हैं तो 22। क्यों 22, क्यों याद रखूं, कैसे रखूं? क्लियर सी है। जब ये खरीफ सीजन का क्रॉप है उसके लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर और इन्वायरमेंट ही हीट ज्यादा होना और ज्यादा ह्यूमिडिटी होना है, तो रबी सीजन का मतलब हो गया लो टेम्परेचर, तो लो टेम्परेचर तो वैसे ही ये ज्यादा ग्रोथ नहीं करेगा, तो एक प्लांट कम एरिया ही कवर करेगा, तो हमें रो टू रो कम एरिया ही इसको प्रोवाइड करवाना होगा। अगर इस तरह से याद करेंगे तो आपको बखूबी याद रहेगा। सीड ड्रिल के द्वारा behind the country plough, hand dibbling और ब्रॉडबैंड के थ्रू हम लगा सकते हैं। सीड ड्रिल के थ्रू, ये पोरा मेथड जिसको हम कहते हैं, डिबलिंग के थ्रू होल कर करके इसको लगा सकते हैं और फेरो सिस्टम के थ्रू हम इसको सोविंग कर सकते हैं। क्लियर? यहाँ पे कॉमन चीज कुछ है नहीं ज्यादा, है ना। कौन सा डोमेंसी ब्रेकिंग के लिए ये आपके लिए कॉमन है। डोमेंसी ब्रेकिंग के लिए इथरेल का यूज करते हैं 500 एम एम इथरेल का। और अगर हम जनरली बात करें इथरेल 0.1 परसेंटेज एंड थायरम 3 ग्राम्स को सीड ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जा सकता है। इसके अलावा हार्मोन्स भी हैं, एन ए ए, जल्दी से मुझे बताइए एन ए ए और आई ए ए की फुल फॉर्म क्या है, फटाफट बताइए एन ए ए और आई ए ए की फुल फॉर्म क्या है, जो कि 5 से 10 पीपीएम इसमें यूज किया जाता है डोमेंसी ब्रेकिंग के लिए। मैंने ऑलरेडी कहा कि ये हार्मोन्स है, ये पार्ट ऑफ ऑक्सिन जो हार्मोन्स होता है उसी के पार्ट है। चलिए फटाफट आंसर दीजिएगा। Found in mostly spreading type, तो हमने पहले ही डिस्कस किया कि डोमेंसी स्प्रेडिंग टाइप में ही होती है, जो फैलती है उनमें ही देखने को मिलती है। क्लियर? चलिए अच्छा एक चीज हो रह गया कॉमन, अगर हम ये कहें कि इसके अंदर सीड, जैसे ही आप इसको भुनने के बाद में हम करते हैं ना, भुनने के बाद में मतलब जैसे ही इसको हिट देते हैं तो इसका दाना जो होता है जिसको बोला जाता है ग्रेन, ग्रेन के ऊपर एक कवर होता है, छोटा सा कवर हो, पतला सा, जिसको आप अगर हाथ से रगड़ेंगे तो वो निकल जाता है। और उसको अगर हिट दिया जाए, मतलब गर्मी दी जाए, जिसको हम कहते हैं कि भुनने के बाद हम उसको खाते हैं, तो आप हवा मार के भी उसको अलग कर देते हो, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है क्या? टेस्टा कहा जाता है। मोस्टली ये जो सीड आपको दिख रहा है कवर, उसको बोला जाएगा टेस्टा। किसके ऊपर? सीड के ऊपर, फ्रूट के ऊपर नहीं। ये तो हो गया आपका फ्रूट, फ्रूट को तो आप क्या कहेंगे? पोड। लेकिन फ्रूट के अंदर से हमें दो सीड या तीन सीड मिलता है, दो से तीन सीड मिलते हैं। सीड के ऊपर जो कवर होता है ग्रेस टाइप का, येलोइश टाइप का, which is known as testa. अच्छा वो टेस्टी तो नहीं होता, लेकिन टेस्टा जरूर उसको कहा जाता है। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट बात करें। पैगिंग प्रोसेस ऑलरेडी हमने डिस्कस किया, ठीक है। पैगिंग कैन बी दो से, दो से दस दिन लगते हैं सोइल में एंटर करने में। अब बात करें कि जो क्वेश्चन बार बार पूछा गया, flowering pegging, flowering pegging और सीड फॉर्मेशन या फ्रूट किस रेशियो में बनता है। अगर दस सेवन पैगिंग होगी, सॉरी सेवन फ्लावरिंग होगी तो उसकी चार पैगिंग होगी, मतलब दस में से सात में से तीन तो फ्लावर खत्म हो जाएंगे, उसमें से चार ही एबल होंगे जो एंटर करने के लिए कहां पे, सॉइल में, और उसमें से फ्रूट जो है, पोड जो है, एक में ही लगेगा, which means seven four and one is the ratio of flowering, pegging and pod formation. हाँ जी, indole three acetic acid, Satyendra ji, Kinjal, Rituraj, Indole three acetic acid, absolutely right है ना, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड ही होगा। अब बात कर रहे थे, एक और था आपका N A A, naphthalic acetic acid. N A का फुल फॉर्म क्या है? Naphthalic acetic acid. चलिए जी बात करते हैं नेक्स्ट वन इज, अब देखिए मैंने पहले ही कहा था कि जिस, जो भी क्रॉप लेग्यूमिनेसी फैमिली से होती है उसमें नाइट्रोजन कंटेंट हम देते हैं 20 किलोग्राम, बाकी में अराउंड 100 से 120 किलोग्राम क्यों रटना है, और बहुत बार पूछा जाता है। अच्छा, लेकिन ऑयल सीड क्रॉप जो होती है उनके अंदर सल्फर की जरूरत होती है। क्या सल्फर की जरूरत होती है? क्योंकि सल्फर काम करता है किसके लिए? ऑयल कंटेंट बनाने के लिए। तो प्लांट में, फ्रूट में ऑयल कंटेंट बनने के लिए जिस तरह से हम rice के अंदर जिंक डिफिशियंसी ज्यादा देखते हैं, मतलब सीरियल क्रॉप्स में सभी में 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट यूज किया जाता है, वैसे ही यहां पे भी 20 से लेकर 25 किलोग्राम सल्फर सभी में यूज किया जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो मोस्टली बात करें नाइट्रोजन कितना 20, फॉस्फोरस 20 से लेकर, अ, 40 से लेकर 60, सभी में यही रहेगा। और मैं एक ओवरऑल बताऊं अगर आपको याद नहीं रहे तो 40, 20, 60 और 40, ये जनरल याद रख लीजिएगा सभी पल्सेस सेगमेंट की, मतलब लेग्यूमिनेसी सेगमेंट की। हम तो ऑयल सीड डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन ये भी क्या करें, लेग्यूमिनस फैमिली से है, इसलिए इसका ये याद रखिए सभी का यही होता है, एक को छोड़कर, है ना। लेग्यूमिनस में ग्राम है जो कभी भी नोड्यूल्स, सॉरी ग्राम नहीं, आ, राजमा, राजमा है जो कभी भी नोड्यूल्स नहीं बनाती, और नोड्यूल्स नहीं बनते तो उसमें उतना ही नाइट्रोजन जरूरी होता है जितना सीरियल क्रॉप्स को, मतलब 100 से 120 किलोग्राम। और 20 केजी आप क्या इसमें रखेंगे, सल्फर, तो यहां पे आप सल्फर भी इंक्लूड कर सकते हैं। क्लियर। चलिए अब बात करें कि इसकी, है ना, इसके अंदर कॉमन अगर बात करें तो जिप्सम भी हम यूज कर सकते हैं यहाँ पे। अच्छा जिप्सम क्यों? क्योंकि कैल्शियम जरूरी होता है और सल्फर जरूरी होता है। तो जिप्सम के अंदर 24% क्या है, 24% कैल्शियम होता है और 18.6% सल्फर होता है। अब एक चीज आपको बताऊं, छोटा छोटा दाना रह जाता है ना ग्राउंड नट का, उसका होने का रीजन क्या होता है, कैल्शियम डिफिशियंसी होती है, जिसमें दाने छोटे रह जाते हैं। आप जैसे ही उसको ओपन करते हो कहीं पे छोटे-छोटे दाने देखने को मिलते हैं, is due to calcium deficiency की वजह से, कैल्शियम डिफिशियंसी। और सल्फर काम करता है उसमें ऑयल कंटेंट को बनाने के लिए। तो ये दोनों इसके लिए मेजर हैं, दोनों कंपोनेंट। क्लियर। चलिए जी अब बात करें खरीफ सीजन, ये कॉमन है, आप सभी लोग जानते हो। अच्छा वाटर रिक्वायरमेंट जरूर बार-बार पूछी जाती है। वाटर रिक्वायरमेंट कितना है, 500 से 700 एम एम वाटर रिक्वायरमेंट इसकी होती है। चलिए Next one is weed management. कौन कौन सी इसके अंदर वीड है कॉमन, तो एमरेंथस वेरेडी दिख रहा होगा आपको, साइनाडोन डेक्टाइलोन। अच्छा ये साइनाडोन डेक्टाइलोन का नहीं है, साइनाडोन डेक्टाइलोन का मतलब होता है दूब ग्रास, दूब ग्रास इसके अंदर कॉमन है। और साइप्रस रोटंडस जिसको बोलते हैं मोक्ता, है ना, हिंदी में अगर कोई हिंदी का कैंडिडेट है और अगर इस ग्रास को आपने इस वीड को देखा होगा, ये लोन में हर जगह मिलती है, जहां पे लोन में ग्रास होता है वहां पे ये वाला प्लांट भी बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। और ये कॉमन वीड है किसका, ग्राउंड नट का, ये कॉमन वीड देखने को मिलता है। वेराइटीज, कॉमन वेराइटी हम एक दो डिस्कस करेंगे। वसुंधरा इसकी कॉमन वैरायटी है, मुक्ता जो हरियाणा के लिए सबसे ज्यादा यूज की जाती है, और बंच टाइप की वैरायटी है जगन आ, क्या जूनागढ़, क्योंकि जूनागढ़ इसका रिसर्च सेंटर है, उसी के नाम से वैरायटी डेवलप की गई है। इंसेक्ट्स की बात करें तो कॉमन इसके आ, जो सॉरी इंप्लीमेंट्स की बात, उसकी इंप्लीमेंट्स की बात करें, स्टार वीडर के थ्रू वीड कंट्रोल किया जाता है या प्लाऊ के थ्रू, लोकल जो प्लाऊ की हम बात करें उसके थ्रू भी। सबसे कॉमन बात करते हैं फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, जो मैं हर बार कहता हूं बैंकिंग के बाप हैं ये, ये कहे जाए क्योंकि सबसे ज्यादा बैंकिंग में फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर ही पूछा जाता है, तीन से चार क्वेश्चंस, और डायरेक्टली इंसेक्ट से भी पूछ लिया जाता है, इसीलिए आप विद पिक्चर यहाँ पे देखेंगे। कॉमन बात करें, देखिए मैंने कहा था कि सीड का बहुत छोटा ग्रेन दाना बहुत छोटा रह जाता है, किसकी वजह से, कैल्शियम डिफिशियंसी की वजह से, जिसको क्या बोला जाता है, पॉपिंग, है ना। ऐसे तो पॉपला मुंह तो सुना होगा आपने, दादाजी या दादी जी का जिनके दांत नहीं होते तो उनको बोलते हैं पॉपला, है ना, मुंह जैसे पॉपले की तरह दिख रहा होगा जिनके दांत नहीं है। तो यहाँ पे भी आप याद रख सकते हैं पॉपला, जिसको बोला जाता है पॉपिंग बोला जाता है। पॉड के अंदर ग्रेन का डेवलपमेंट नहीं होना पॉप के नाम से जाना जाता है, विच is pop नहीं पॉपिंग के नाम से जाना जाता है, is due to calcium deficiency की वजह से। क्लियर है? एंड आयरन डिफिशियंसी की वजह से येलोविंग ऑफ लीव्स, लीव्स कैसे देखने को मिलते हैं, येलो कलर की पत्तियां बनने आपको देखने को मिलेंगी। I hope common point आपके क्लियर हुए। देन कॉमन डिजीज जो सबसे ज्यादा एक इंपॉर्टेंट है अगर हमें कहें तो टिक्का डिजीज। टिक्का मतलब spot can be seen on the surface of leaves. Leaves के सरफेस पे आपको स्पॉट देखने को मिलेंगे तो उसी को बोला जाता है टिक्का। वही तो बोला जाता है, हमें यहाँ तिलक लगाते हैं जिसको टिक्का बोलते हैं, तो ये टिक्का डिजीज है। अर्ली लीफ स्पॉट जिसको और लेट लीफ स्पॉट दो अलग-अलग टाइप के ये देखने को मिलते हैं। रस्ट इक्वल टू डस्ट, मैंने कहा था रस्ट इक्वल टू डस्ट, तो लीव्स के लोअर सरफेस पे, लीव के लोअर सरफेस पे आपको क्या देखने को मिलेगा, ब्लैक कलर का डस्ट, जिसको हम रस्ट इक्वल टू डस्ट कहें, which is due to Puccinia arachidis. Collar rot, अब रोट कहाँ होगा, रोट का कॉलर का कहाँ होगा, कॉलर तो नेक में होगा, तो जिसको नेक रोट भी कहते हैं, कॉलर रोट भी कहते हैं। और नेक कहाँ होता है प्लांट का, प्लांट का नेक होता है मोस्टली ग्राउंड सरफेस के पास वाला पार्ट। तो ये ग्राउंड सरफेस के जो जस्ट पास का पार्ट है उसी को बोला जाता है कॉलर, जिसमें सड़ना को कॉलर रोट सीडलिंग स्टेज पे होता है और जिसको क्राउन रोट के नाम से भी जाना जाता है। मोस्टली ऊपर पार्ट जब ज्यादा ग्रोथ करता है तो वो टॉप पे पहुंच जाता है, is due to Aspergillus niger की वजह से। रूट रोट, रूट्स का जड़ों का सड़ना कॉमन, अ, क्या हो जाता है, जड़ें क्या होती है, सड़ने लग जाती हैं। Groundnut necrosis disease which is groundnut bud necrosis के नाम से जाना जाता है, और ये वायरल डिजीज है। फैलता क्यों, किसकी वजह से है, थ्रिप्स पैल्मी की वजह से। क्लियर। रोसेट रोज, अच्छा रोसेट का मतलब प्लांट का स्ट्रक्चर जो है रोज के फ्लावर की तरह देखने को मिलेगा, इसलिए नाम रखा गया रोसेट रोज। क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि जो लीव्स होती हैं वो बहुत छोटी-छोटी हो जाएंगे। एक बड़ा प्लांट उसकी अगर लीव छोटी हो जाए तो वो प्लांट अपने आप में सिकुड़ जाता है। तो आपको देखने को मिलेगा रोज की तरह इसका स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऐसा नहीं कलर नहीं देखने को मिलेगा, स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, इसीलिए हम इसको कहते हैं क्या, रोसेट रोज के नाम से। और ये वायरल डिजीज है, ज्यादातर लीफ का कर्लिंग होना, लीफ का स्मॉल होना, ये सब is due to viral content होता है। और वेक्टर क्या होता है, एफिड। और ये मैंने कहा कि सबसे ज्यादा ना, जब आप ये कहें कि एंटोपैथो पढ़ना पड़ता है हम उसके लिए डबल ए ओ, अ, ए एफ ओ के लिए और नाबार्ड के लिए ना, आप जो मेजर क्रॉप्स हैं उसी में से ही आता है। और हंड्रेड परसेंट पिछले दस साल का आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, उसी में से आपको देखने को मिलेगा, जो कि कॉमन क्रॉप है। क्या ज्यादातर पूछा जाता है, अच्छा पिछली बार मैं बोलूं ब्रिंजल में, brinjal little leaf of brinjal is, उसका वेक्टर क्या है, वायरस की वजह से होता है, उसके अंदर वेक्टर कौन सा होता है, वेक्टर क्या है, टोमेटो का पूछ लिया जाता है बहुत बार। तो वेक्टर इज इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। यहां बात करें रोसेट का, aphid is the vector. Clear. Insect की बात करें लीफ माइनर, तो यहाँ मोस्टली लीफ के ऊपर देख रहे हैं लीफ माइनर, एफिड यहाँ पे ग्रीन कलर का आपको एफिड दिखाई दे रहा है। थ्रिप्स कॉमनली दिखाई दे रहा है, ये रहा इसका थ्रिप्स का larva, red hairy caterpillar. Next बात करें ग्राम पोड, पोड बोरर और व्हाइट ग्रब्स, ये कॉमन है। और व्हाइट ग्रब मोस्टली लगता है सैंडी सोइल में, सबसे ज्यादा व्हाइट ग्रब लगता है सैंडी सोइल में। देखो कि नेमेटोड और जो सोइल में लगने वाले इंसेक्ट वो ज्यादातर सैंडी में ही लगते हैं, सैंडी और लोमी, ब्लैक सोइल में नहीं लगते। क्लियर। चलिए बात करते हैं next crop which is soybean, सबसे ज्यादा एरिया में ग्रो किया जाने वाली ऑयल सीड क्रॉप, पहली चीज। क्लियर। दूसरा अगर पॉइंट कहें हाईएस्ट प्रोडक्शन इन इंडिया, किस ऑयल सीड का होता है इन इंडिया में? वो सोयाबीन का होता है, लेकिन ऑयल कंटेंट कम होता है, इसलिए इसको कंज्यूम की रैंक की बात करें थर्ड नंबर पे कंज्यूम किया जाए। ऑयल प्रोडक्शन में third rank, seed oil seed production में फर्स्ट रैंक पे आता है सोयाबीन। सबसे ज्यादा प्रोडक्शन पहले कहा था एमपी, लेकिन अब हो गया एमएच महाराष्ट्र, उसके बाद आ गया एमपी का नंबर आता है। किसकी क्रॉप है? खरीफ सीजन की मोस्टली क्रॉप है। क्लियर? अच्छा जी, which is known as wonder crop, yellow jewel, meat of poor. Meat क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अंदर 46% क्या होता है? प्रोटीन होता है। अब गरीब आदमी नॉनवेज तो खा नहीं सकता भैया, मीट के उसके लिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए बेचारा क्या खाएगा? सोयाबीन। उसके पास तो सोयाबीन ही है सस्ती, इसलिए इसमें प्रोटीन कंटेंट ज्यादा होता है, तो हम सोया चाप भी बनवाते हैं ज्यादातर, है ना, और सोयाबीन की सब्जी भी बनाते हैं, क्योंकि प्रोटीन कंटेंट, जिसकी केक की सब्जी हम बनाते हैं प्रोटीन कंटेंट हाई होने की वजह से। बोटिंग में ग्लाइसिन मैक्स लेग्यूमिनेसी फैमिली की है, तो भैया क्यों याद करना, उतना ही नाइट्रोजन आपसे पूछे तो पहले ही माइंड में क्रिएट हो गया कि 20 किलोग्राम से ज्यादा या 25 से ज्यादा नाइट्रोजन नहीं देना पड़ेगा। ओरिजिन चाइना। एंड इन्फ्लोरेंस कैसा होता है? रेसेम इन्फ्लोरेंस होता है। ये रेसेम इन्फ्लोरेंस क्या होता है? फॉर्मेशन, दैट मींस अगर इसको सीधा सीधा कहें हम तो अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स, फ्लावर्स का अरेंजमेंट को क्या कहा जाएगा? इन्फ्लोरेंस कहा जाएगा। यहां पे आप फ्रूट जरूर देख रहे हैं, फ्लावर जरूर नहीं दे, नहीं देख पा रहे, लेकिन फ्रूट देख रहे हैं। देखो ये फ्रूट एक ही जगह से लगे हुए हैं, चार पांच फ्रूट एक ही जगह से, तो इसका मतलब यहां पे चार से पांच क्या थे? फ्लावर थे, वन सेगमेंट में वन प्लेस से इमर्जिंग हुआ था फ्लावर का। इस टाइप का स्ट्रक्चर अगर है तो उसको बोला जाता है रेसेम के नाम से जाना जाता है। किसी किसी प्लांट को आप देखते हो यहाँ फ्लावर लगता है, एक बार यहाँ लगता है, एक यहाँ लगता है, एक यहाँ लगता है, इस तरह जैसे मस्टर्ड में लगता है, तो उनके सबके लिए अलग अलग है। जब वहां पे इन्फ्लोरेंस हम गेहूं में अलग बोलते हैं, तो ये स्ट्रक्चर किस टाइप का structure, arrangement of the flower, fruit is pod, pollination is self pollination, germination epigeal germination देखने को मिलता है। मतलब ग्राउंड में आप लगाएंगे तो सीड कोट क्या होगा, बाहर आने लगेगा धीरे धीरे, और उसके बाद में लीव्स निकलना स्टार्ट होंगी। एपीजियल अगर ग्राउंड में रहता है तो वो हाइपोजियल कहलाता है। ऑयल कंटेंट 20%, प्रोटीन कंटेंट 46%, ये 26 25, आप एक एक्चुअल नंबर लिखें तो 26 और 46 लिख लीजिए, है ना। बीनी इसमें टेस्ट अलग इसका सा थोड़ा सा टेस्ट होता है, उसका रीजन क्या होता है, है ना। कभी आपने खाया होगा तो देखा होगा इसकी दाल नहीं बना सकते क्योंकि ये पकता नहीं है अच्छा सा, और अगर बना भी लिया ना तो अलग सा इसमें स्मेल रहेगा। उसका रीजन क्या है, क्योंकि इसके अंदर सल्फर कंपोनेंट होता है, उसकी वजह से इसका बिन्नी टेस्ट होता है। क्लियर। नेक्स्ट बात करें major oil seed, oil seed crop है, इंडिया में 50% प्रोडक्शन सोयाबीन का ही होता है। क्लियर। चलिए जी, नेक्स्ट बात करते हैं प्रोडक्शन में महाराष्ट्र फर्स्ट रैंक पे, देन एमपी, देन राजस्थान। जो लोग बुक प्रीफर करते हैं, बुक पढ़ते हैं, उसमें अपना डेटा प्लीज चेंज कर लीजिएगा, बहुत कुछ डेटा चेंज हो गया है तो आप डेटा चेंज कर लीजिए। एप्लीकेशन पे भी आपको चेंज किया हुआ और बुक्स भी आपको मिल जाएगी करंट अफेयर का, तो उससे भी चेंज कर सकते हैं। Indian, Indian Institute of soybean research कहाँ है? इंदौर में। पहले प्रोडक्शन जब एमपी में था तो इसका रिसर्च इंस्टीट्यूट भी वही था, अब महाराष्ट्र हो गया तो इसका मतलब ये थोड़ी ना वहां पे ले जाया जाएगा, है ना, ठीक है। All India coordinated research programme इसके लिए कहाँ पे, वो भी इंदौर में है, ठीक है जी। रिसोर्स ऑफ प्रोटीन, कौन सी प्रोटीन होती है? मोस्टली ग्लोब्यूलिन प्रोटीन इसके अंदर देखने को मिलती है। So which one is the common protein of soybean? Globulin protein. Clear. Next बात करें PUFA, poly unsaturated fatty acids इसके अंदर मोस्टली देखने को मिलता है, जिस जो कौन कौन सा होता है, ओलिक 30 से 35%, लिनोलिक एसिड 50 से 60% देखने को मिलता है। लेकिन सबसे अगर हम कहें कि ये rich in lysine, mostly lysine इसके अंदर ज्यादा कंटेंट अवेलेबल होता है। क्लियर। चलिए जी, अच्छा इसके अंदर ऑफ फ्लेवर सा देखने को मिलता है हमें। ऑफ फ्लेवर मतलब डिफरेंट टाइप का फ्लेवर, फ्लावर, इसमें फ्लावर नहीं, फ्लेवर की बात करूं किसकी वजह से होता है? ऑफ फ्लेवर एंजाइम की वजह से होता है। कौन सा एंजाइम? लिपॉक्सीडेज एंजाइम की वजह से फ्लेवर। एक तो हमने सल्फर कंपाउंड की वजह से टेस्ट की बात किया, और इसका फ्लेवर मतलब खुशबू, एक डिफरेंट खुशबू देखने को मिलेगी, किसकी वजह से? लिपॉक्सीडेज की वजह से डिफरेंट खुशबू देखने को मिलती है। चलिए नेक्स्ट बात, किस टाइप का प्लांट है? वही छोटा, मैंने कहा था हमारी हाइट से अगर कोई बड़ा प्लांट हो तो उसको हमेशा कंसीडर कीजिएगा, कॉमन हाइट है ना, मेरी हाइट तो ज्यादा है, लेकिन एक कॉमन पर्सन की अगर हाइट है उसकी हाइट से ज्यादा हाइट का अगर प्लांट है, for example sugar cane, maize, ज्वार, बाजरा, वो सारे सी फोर प्लांट होते हैं, और हमारी हाइट से कम है वो सी थ्री प्लांट होते हैं। तो ये तो रटने वाली बात ही नहीं है, तो हमारी हाइट से कम है। नेक्स्ट बात करते हैं, शॉर्ट डे प्लांट होता है, शॉर्ट शॉर्ट डे प्लांट। जितने भी खरीफ सीजन के प्लांट हैं वो सारे शॉर्ट डे प्लांट होंगे, अगर जो नहीं है तो वो डे न्यूट्रल होंगे। क्लियर। चलिए बात करें कॉमन इसकी, ऑप्टिमम टेम्परेचर 30 डिग्री। मैंने स्टार्टिंग में बोला था बच्चा क्यों रटना है, सारी खरीफ सीजन का जो ऑप्टिमम होता है वो 30 से लेकर 32 के बीच में होता है, मत रटो, रटने का काम ही नहीं है अपनी क्लास में, ठीक है कि नहीं। सॉइल गुड वाटर रिटेन, जिसमें अच्छा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हो, वो इसके लिए सुटेबल है। अब आप सोचो कि एमपी और महाराष्ट्र में कैसी सोइल है। आप जानते हैं कि इंडिया में सबसे ज्यादा ब्लैक सोइल कौन से स्टेट में है? महाराष्ट्र में। क्लियर। और दूसरे अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, एमपी की लोमी टू ब्लैक सोइल ही है, इसलिए इसके लिए सुटेबल भी कैसी होगी ना यार, ब्लैक लोमी टू सैंडी बहुत कम, लेकिन clay to Sandy clay soil इसके लिए सबसे ज्यादा, या लोमी टू क्ले सबसे ज्यादा इसके लिए सुटेबल मानी जाती है। क्लियर। सीड रेट क्या होगी? 75 किलोग्राम टू 80 किलोग्राम खरीफ सीजन के लिए, लेकिन जो येलो कलर की होती है उसके लिए। अदरवाइज स्प्रिंग के लिए 100, ब्लैक सीडेड जो सोयाबीन आती है 50 टू 60 किलोग्राम। और लेट अगर हम वैसे 100 है, लेट सोविंग करोगे तो जाहिर सी बात है 25 किलोग्राम एक्स्ट्रा हमें क्या लेना पड़ेगा, सीड लेना पड़ेगा ऑब्वियसली। तो कितना हो जाएगा 120 kilogram extra. Spacing 30 and 10, 30 and 45 and 45 इसके लिए स्पेसिंग रिक्वायरमेंट होता है। चलिए एनपीके मैंने कहा था कि देख लीजिए 20 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 से 80 फॉस्फोरस एंड 20 पोटेशियम। अच्छा सल्फर की बात कर रहे थे तो 20 से 25 किलोग्राम सल्फर भी ये ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है, 20 से 25 किलोग्राम सल्फर भी इसके लिए जरूरी होता है। क्लियर। बात करें यहाँ पे कॉमन वेराइटी जो सबसे ज्यादा पूछी जाती है, विच वन इज ब्राग, है ना, विच वन इज ब्राग। और, और कौन सी वेराइटी ज्यादा पूछी जाती है? अहिल्या, अहिल्या 2 3 4 ये इसकी कॉमन वेराइटी है। लेकिन एक वेराइटी है P S 1029 tolerant to rust है, इसलिए ये भी कुछ ज्यादा ही पूछी जाती है। चलिए जी बात कर लेते हैं इसके डिजीज कौन कौन से हैं। कौन सा है? चारकोल रोट डिजीज इसमें कॉमन देखने को मिलता है। Alternately blight, Rhizoctonia aerial blight, anthracnose, bacterial blight, bean yellow mosaic, मोज, सोयाबीन मोजेक वायरस। एक चीज देखो, जब आप मोजेक को फाइंड आउट करो ना, मोजेक को, तो मोजेक जहां पे डिजीज होता है तो लीफ का कलर देखने को मिलेगा आपको येलो, और उस येलो मतलब लीफ का कलर तो येलो हो जाएगा, लेकिन लीफ में आपको स्पॉट देखने को मिलेंगे ग्रीन कलर के, प्योर मतलब डार्क ग्रीन कलर के, मतलब समझ जाइए इसमें मोजेक है। तो यहाँ पे भी आप फोटो देख रहे हैं, हर एक डेटा आपको फोटो में दिया गया है। आप देख रहे हैं कि ये येलोइश कलर की दिख रही है और उसमें ग्रीन डॉट डॉट है, मतलब इसके अंदर क्या है, मोजेक है। और मोजेक किसकी वजह से होता है ये भी आपको पता है, वायरस की वजह से ये कॉमन डिजीज में देखने को मिलता है। Bihar hairy caterpillar, Bihar hairy caterpillar के देखो लेग्स है ना, आपको 100 नंबर ऑफ लेग्स देखने को मिलेंगे। ये कॉमन इंसेक्ट है पल्सेज में भी और ऑयल सीड में भी, बाकी में बहुत कम लगता है। Grilled beetle, stem fly, pod borer, ये इसके कॉमन इंसेक्ट्स है। नेक्स्ट बात करते हैं, next crop which is rapeseed and mustard. Rapeseed and mustard सीड प्रोडक्शन में थर्ड रैंक पे है, जहां पे आपसे ऑयल सीड के प्रोडक्शन में थर्ड रैंक पे है इंडिया में। लेकिन अगर पूछा जाए आपसे कि सबसे ज्यादा कंज्यूम कौन सा ऑयल या ऑयल प्रोडक्शन सबसे ज्यादा किसका है, तो मस्टर्ड का, क्योंकि ऑयल कंटेंट इसमें ज्यादा होता है, इसीलिए। नेप्थेलिक एसिडिक एसिड किंजल बोल रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल राइट है ना, वो पहले का आपका आंसर होगा, सॉरी मैंने देखा नहीं। अब कॉमन बात यह है कि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन इसका कौन सा स्टेट में है, which is Rajasthan. Highest producing state कौन सा है, राजस्थान। क्लियर। इसलिए इसका राजस्थान में ही रिसर्च इंस्टीट्यूट है। देखिए रिसर्च इंस्टीट्यूट रटने की जरूरत नहीं है, 90% रिसर्च इंस्टीट्यूट वही है जहां उस पर्टिकुलर क्रॉप का प्रोडक्शन होता है। तो आपसे अगर रिसर्च इंस्टीट्यूट याद है और प्रोडक्शन पूछा जाए तो भी आप आंसर दे दीजिएगा, और प्रोडक्शन याद है और रिसर्च इंस्टीट्यूट पूछा जाए इससे रिलेवेंट तो भी आप उसका आंसर दे सकते हैं। लेकिन मैंने कहा 90%, तो फिर 10% क्यों नहीं? क्योंकि 10% पे जैसे अगर फॉर एग्जांपल बात करें, सोयाबीन पहले प्रोडक्शन होता था एमपी इंदौर में, तो उसका रिसर्च सेंटर वहीं डेवलप कर दिया गया। अब प्रोडक्शन चला गया कहाँ पे, महाराष्ट्र में, तो उसको उठा के ले जा नहीं सकते। सेम एज हम बात करें पल्सेस का रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है, यूपी में। पल्सेस प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कहाँ है, एमपी में। तो ये नियर बाई, ये चेंजेस नहीं हो सकते। इसीलिए दूसरा आपसे अगर कॉमन पूछ लिया जाए पोटेटो का, पोटेटो का प्रोडक्शन कहाँ है, यूपी में। लेकिन अगर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू देखो पोटेटो का रिसर्च सेंटर कहाँ है, कुफरी, शिमला। तो ये जनरल है ना, कुछ उसके रीजन है, बाकी 90% अगर ना लगे और आपको लगे कि यार एक दो तो तुक्के मार दूं मैं, तो ये तुक्के मारने वाली बात ये है। 90% पे फिर आप खेल सकते हो, और 90% कोई है ना, आप 10% तो चांस ले भी सकते हैं लाइफ में, जब हम मोटा मोटा अगर लेना चाहें। बरसीम मतलब scientific name is Brassica species, इसमें डिफरेंट डिफरेंट आते हैं, yellow mustard, brown mustard, black mustard. Clear. बात करें फैमिली कौन सी है, क्रूसीफेरस फैमिली। अब कहानी ये सुन लीजिए क्रूसीफेरस फैमिली के बारे में। क्रूसीफेरस फैमिली की जो लीव्स होती है वो सॉफ्ट होती है और ब्रॉड होती है। क्रूसीफेरस फैमिली की 90% जो क्रॉप्स हैं वो कब ग्रो की जाती हैं, रबी सीजन में, मतलब लो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी तो अच्छा खासा देखने को मिलता है। अब जहां ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो जाहिर सी बात है इंसेक्ट और पेस्ट ज्यादा लगेंगे। तो ये एक ऐसी क्रॉप है, क्रूसीफेरस फैमिली एक ऐसी फैमिली है जिसमें सबसे ज्यादा फंगल डिजीज लगते हैं। अब इसमें कौन-कौन सी क्रॉप्स आती हैं, आप इतना अगर दिमाग में सोचे किस किस क्रॉप के मोस्टली हम लीव्स की वेजिटेबल मतलब सब्जी बनाते हैं, इसके इसके आ, मस्टर्ड के लीव्स की बनाते हो आप, आप रेडिश की बात कर लीजिए, रेडिश के लीव्स की बना लेते हो, कॉलीफ्लावर और कैबेज जिसको हम फूल गोभी और पत्ता गोभी कहते हैं, उसकी सब्जियां हम बना लेते हैं। तो ये इनके ब्रॉड लीव्स होते हैं, रबी सीजन की मोस्टली होती हैं। जैसे ही हाई ह्यूमिडिटी हुई और उस टाइम तो इंसेक्ट इनको ज्यादा अटैक करता है। तो इसके अंदर कौन सा डिजीज सबसे ज्यादा लगता है? फंगस, फंगल डिजीज। अब एक चीज, इसके किसको, इन्फ्लोरेंस को क्या कहेंगे? रेसेमोस कहेंगे। इन्फ्लोरेंस मतलब स्ट्रक्चर। देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पे ग्रुप में, बल्क में क्या लग रहे हैं? फ्लावर्स लग रहे हैं। जब फ्लावर्स इस तरह लग रहे हैं तो उसमें से फ्रूटिंग भी वैसे ही होगी, होगी कि नहीं होगी? तो इसीलिए इसको बोला जाता है रेसेमोस। फ्रूट को बोला जाता है सिलिक्वा, क्योंकि सिलिक्वा इसी तरह के स्ट्रक्चर को जनरली हम कहते हैं। किस स्ट्रक्चर को कहते हैं सिलिक्वा? जहां पे आप कॉमन इसमें सीड देखेंगे, इस तरह का जहां पे सीड देखने को मिले उन सभी को क्या कहेंगे आप? सिलिक्वा कहेंगे। तो फ्रूट को सिलिक्वा, ओरिजिन कहाँ है इसका? चाइना। ऑयल कंटेंट है 30 से 45 अराउंड, एंड पंजेंसी कितनी होती है, किसकी वजह से होती है? उसमें ना जलन लगती है जब हम चेहरे पे अगर एक्चुअल आप देखते हो तो उससे जलन लगने लगती है, इज ड्यू टू आइसोथायोसाइनेट की वजह से। क्लियर? चलिएगा नेक्स्ट बात करें, सबसे ज्यादा production Rajasthan, second one MP and then Haryana production में। इसके लिए रिसर्च सेंटर ऑलरेडी बात किया कि जब प्रोडक्शन प्रोड्यूस करने वाला स्टेट राजस्थान है तो जाहिर सी बात है कि इसका रिसर्च सेंटर भी कहां पे है? राजस्थान के अंदर ही। डायरेक्टरेट भी इसका कहां है? Directorate of mustard and rapeseed कहां पे है? राजस्थान। राजस्थान में भरतपुर के अंदर। All India coordinated research programme इसके लिए प्रोजेक्ट कहां पे है? वो भी राजस्थान, वही भरतपुर के अंदर। ऑयल कंटेंट 45 अराउंड हमने देखा अभी। क्लियर। ऑयल इसके जो केक होता है उसको फीडिंग के लिए, कैटल को फीडिंग के लिए मोस्टली यूज किया जाता है। ग्रीन वेजिटेबल इसके यंग लीव से हम तैयार करते हैं। क्लियर। नेक्स्ट बात की जाए कौन सा रबी सीजन का प्लांट है। रबी सीजन के सारे प्लांट या तो लॉन्ग डे होते हैं या फिर क्या कहें डे न्यूट्रल होते हैं। मतलब नाइन से एटी नाइन्टी परसेंट लॉन्ग डे होते हैं, बाकी डे न्यूट्रल। डे न्यूट्रल तो सभी में होते हैं, खरीफ सीजन के भी होते हैं, रबी सीजन के। वो बोलेंगे जी मुझे तो अगर आप 10 घंटे लाइट प्रोवाइड करवा रहे हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, 14 करवा रहे हो तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर। तो इस तरह से कुछ प्लांट जैसे, और कौन कौन से डे न्यूट्रल होते हैं आप सोचिए जो हर साल आपको मिल जाए। ब्रिंजल, चिल्ली, मार्केट में देखोगे टोमेटो हर टाइम मार्केट में मिलेगा, चिल्ली हर टाइम मार्केट में मिलेगी, मतलब वो रबी में भी ग्रो कर सकते हो, खरीफ में भी हो, जायद में भी, किसी भी टाइम में, अगर दिन बड़े हो तो भी, दिन छोटे हो तो भी। ऑलमोस्ट रेनफॉल रिक्वायरमेंट होती है इसको 250 से कितना 400 एम एम, सेंटीमीटर में 25 से ऑलमोस्ट। टेम्परेचर रिक्वायरमेंट ऑप्टिमम 10 से 15 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिक्वायरमेंट। किस तरह का सॉइल चाहिए? लोमी टाइप का इसको सॉइल की रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर? रेशम, अच्छा इसके अंदर अलग अलग रेस आती है, अलग अलग स्पीसीज होती है। कौन कौन सी? ब्रेसिका जूनसिया, जिसको हम बोलते हैं इंडियन मस्टर्ड के नाम से जाना जाता है, जो होती है राई या राया के नाम से जानी जाती है। ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, जिसको येलो सरसों बोला जाता है। ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस कॉमन, जिसको एक ब्राउन सरसों इसके अंदर आता है। ब्रेसिका रापा, जिसको तोरिया बोला जाता है, और आईबीपीएस 2019 में यही पूछा गया था, what is the scientific name of toria. Toria का साइंटिफिक नेम क्या है? One of these. Brassica nigra, black mustard, जिसको ट्रू मस्टर्ड बोलते हैं, जिसको बनारसी मस्टर्ड बोलते हैं, स्पेसिस मसाले के लिए इसको यूज किया जाता है। Brassica alba white mustard, Brassica napus गोभी सरसों, और ब्रेसिका कोरियनेटा, जिसको एथियोपियन मस्टर्ड के नाम से जाना जाता है। क्लियर? चलिए जी, ये अलग अलग सेगमेंट है, कौन सी है जिसको वेजिटेबल के लिए यूज किया जाता है, कौन सी मोस्टली ऑयल कंटेंट के लिए यूज किया जाता है। सबसे पहला फैक्टर तो ये कि कॉमन चीज ये है कि इसकी सीड रेट रिक्वायरमेंट कितनी होती है, चार से पांच किलोग्राम सीड। अगर इसको सोल क्रॉप के रूप में ग्रो करेंगे, मतलब दूसरी क्रॉप के साथ में अगर हम नहीं ले रहे हैं इसको, दूसरी किस क्रॉप के साथ लिया जाता है? Wheat के साथ। और ये आपका पूछा गया था पीजी एंट्रेंस में, किसके साथ में? गेहूं के साथ में, जिसको हम बोलते हैं बच्चे इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग का ये बेस्ट क्या है, एग्जाम्पल है। Wheat रेशियो मस्टर्ड, किस रेशियो में? Nine is to one ratio में, मतलब नो लाइन wheat की और एक रो किसकी? मस्टर्ड की। फिर नाइन रो किसकी? Wheat की, एक रो मस्टर्ड की इसको ग्रो किया जाता है। उस सिचुएशन में दो से तीन केजी हम क्या ले सकते हैं सीड। स्पेसिंग 45, रबी तराई तो किसके लिए, यहाँ पे तराई लिख लीजिएगा, एंड तोरिया और रेपसीड के लिए, सॉरी राई, ये तोरिया और रेपसीड के लिए कितना हो जाएगा आपका 30 and 50। Sowing time October mostly, ये कॉमन ड्यूरेशन इसके लिए होता है। चलिए जी बात करें नाइट्रोजन 45 किलोग्राम, 40 किलोग्राम अगर रेन फेड एरिया है तो, और अगर जनरल हम बात करें ऑयल कंटेंट वाली क्रॉप है तो पहले से हमने डिस्कस किया था कि रटना नहीं है, जिस क्रॉप में मतलब जो ऑयल सीड क्रॉप हो उनमें सल्फर चाहिए ही चाहिए भैया, तो 20 किलोग्राम सल्फर सभी ऑयल सीड क्रॉप में रिक्वायरमेंट होता है। क्यों होता है? क्योंकि ऑयल कंटेंट क्रिएट करने के लिए सल्फर की जरूरत होती है। क्लियर? तो कितना 20 किलोग्राम सल्फर भी इसमें यूज करें, बोरोन 1 किलोग्राम पर हेक्टेयर। अच्छा, इसके अंदर कौन सा बायो फर्टिलाइजर यूज कर सकते हैं? कौन सा बायो फर्टिलाइजर? एजेटोबैक्टर एंड एजोस्पिरिलम, दोनों ही इसमें यूज किया जा सकता है। बायो फर्टिलाइजर वो फर्टिलाइजर होते हैं जिसके अंदर बायो एजेंट्स होते हैं, मतलब बैक्टीरिया की हेल्प से हम बैक्टीरिया को कहां पहुंचा देते हैं? सोइल में उसकी हेल्प से या तो सोइल में इमोबिलाइज्ड जो फर्टिलाइजर पड़ा हुआ है, जो स्टोर है वहां पे, आप बोलोगे स्टोर कहाँ से आया, जो हम डीएपी फास्फोरस ये सब चीज देते हैं वो मोस्टली 40, 50, 60% ही क्या होता है प्लांट के द्वारा यूटिलाइज किया जाता है, रेस्ट ऑफ वहीं पे स्टोर पर रहेगा, जिसको हम बोलते हैं इमोबिलाइज्ड कंडीशन में वो पड़ा हुआ है। उसको मोबिलाइज्ड कंडीशन में या सोल्यूबलाइज्ड कंडीशन में कन्वर्ट करने के लिए हमें बैक्टीरिया की हेल्प लेनी होती है। तो आपने सुना होगा आ, कौन सा फॉस्फोरस सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया, जिसको पीएसबी भी सुना होगा, सुना है। वो फॉस्फोरस जो सोइल में 60% पड़ा हुआ है उसको सोल्यूबलाइज कर दिया जाए ताकि क्या ले सके, प्लांट उसको इजीली अडॉप्ट कर सके। क्लियर? तो इसीलिए हम कहते हैं कि मोस्टली यूज किया जाता है ये राइजोबियम, एजोटोबैक्टर और एजोस्पिरिलम मोस्टली नाइट्रोजन फिक्सेसिंग के लिए यूज किए जाते हैं। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट बात करें। अच्छा, एक कॉमन ये है कि इसमें क्रिटिकल स्टेज फॉर वाटरिंग ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है। तो रोसेट स्टेज, रोसेट स्टेज का बात थी 20 से 30 एंड सिलिक्वा स्टेज फॉर्मेशन में, मतलब जब इसके अंदर फ्रूट बनने लग जाए, इसके फ्रूट को किस नाम से जाना जाता है, सिलिक्वा के नाम से जाना जाता है। क्लियर? क्या इसी के को जाना जाता है? नहीं भैया मत रटना, इसी के को नहीं, कॉलीफ्लावर, कैबेज, रेडिश, उन सभी को, मतलब क्रूसीफेरस की 80% फैमिली को। और जो कॉमन हम ग्रो करते हैं, मैंने कहा ग्रेडिस, क्लियर, दूसरा मस्टर्ड हो गया, और दो हमारी कॉमन क्रॉप हो गई, कौन कौन सी, कॉलीफ्लावर एंड कैबेज। इन ती-, इन चारों के अंदर फ्रूट को सिलिक्वाई कहा जाता है। अगर आप इस तरह से रिवाइज करेंगे तो वो ब्रेन में रहता है कि एक नहीं, ये सेगमेंट अलग से आ गया। मैंने कहा कि देखो सीड रेट, मैंने ऑलरेडी कहा कि प्रोटीन, अ, कंटेंट की बात करें तो सभी पल्सेस क्रॉप में प्रोटीन कंटेंट 20 से 25 के बीच ही रहेगा। ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूं एंड 21 से 22 के बीच ही रहेगा। आप 21 या 22 सेलेक्ट कर लीजिए, किसी में 23 सेलेक्ट कीजिए, मैक्सिमम नहीं। क्लियर? आ, क्लास अगर पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक जरूर करें और शेयर जरूर करें। आज ऐसा लग रहा है पता नहीं है ना, आज लाइक नहीं हो रहा, या तो क्लास अच्छी नहीं चल रही होगी, पसंद नहीं आ रही, मुझे ये लग रहा है। और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें भैया, है ना। ये एवरी डे आपका सेशन रहेगा अब एवरी डे, ठीक है। ये पच-, पंद्रह दिन से सोलह दिन का हमने टारगेट रखा है ऑलमोस्ट सब्जेक्ट को कवर करने का, जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उनको कवर करने का, तो वही हमारी मुहिम चल रही है। चलिए बात करें कॉमन। अच्छा, आर्जीमोन मैक्सिकाना एक ऐसा प्लांट है जो वीड, वीड्स है मोस्टली, जिसके सीड होते हैं वो मस्टर्ड के सीड की तरह ही होते हैं। तो इस कॉमन हमें पता भी नहीं चलता, और जो इसमें इसका ऑयल अगर मिला दिया जाए तो इसमें गंदी सी स्मेल आती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मैक्सिकन है ना, प्रिकी पॉपी के नाम से भी जाना जाता है। चलिए जी, ये कॉमन वीड्स हैं, आप हर कोई जानता है इनके बारे में। वेराइटीज कॉमन है, फर्स्ट मस्टर्ड की hybrid variety in the world है पूसा जय किसान, किसके द्वारा? इंडिया में ही इसको ग्रो किया गया था पूसा रिसर्च सेंटर के द्वारा। Who is the responsible? V L Chopra ji इस साइंटिस्ट जिन्होंने इसको किसके सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू इसको डेवलप किया गया था। तारामीरा की एक वैरायटी है T twenty seven, clear. Then, uh, तोरिया की है टाइप नाइन वन, ये वो वैरायटी है जो मैक्सिमम पूछी जाती है। <clears throat> चलिए जी, बात करें जेनेटिकल मॉडिफिकेशन के द्वारा तैयार की गई एक वैरायटी है डीएमएच, मतलब धरा मस्टर्ड हाइब्रिड। क्लियर, ये एक जेनेटिकली मॉडिफाई की हुई है। थर्टी परसेंट मोर प्रोडक्शन है किसका? डीएमएच का। क्या है? हर्बिसाइड टॉलरेंट है, हर्बिसाइड से इसको कोई नुकसान नहीं होता, मतलब वो केमिकल्स जो वीड्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए यूज किए जाते हैं उसका इस पे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, बाकी सब खत्म हो जाएंगे। ये देखेंगे मैं अकेला खड़ा हूं यार, कौन से वाला वेराइटी? डीएमएच। इस तरह की वैरायटी फिर भैया ज्यादा लाजमी है यार, है ना, जो बेनिफिट भी दे, एक्सपेंसेस भी कम, बेनिफिट भी हो, इससे ज्यादा क्यों? क्योंकि देखिए थर्टी परसेंट से ज्यादा तो प्रोडक्शन है इसका, हर्बिसाइड का कोई फर्क नहीं पड़ता, आप चाहे प्री इमरजेंस नहीं दियो तो पोस्ट इमरजेंस दे दो तो कोई फर्क ही नहीं है। तो इसीलिए ऐसी क्रॉप्स ज्यादा पूछी जाती हैं। नेक्स्ट बात करें यूरिसिक एसिड्स के, आ, की वजह से इसमें पंजेंसी देखने को मोस्टली मिलती है। क्लियर। चलिए जी, कॉमन डिजीज की बात करेंगे, अल्टरनेरिया ब्लाइट, कौन सा? अल्टरनेरिया ब्लाइट, फिर व्हाइट रस्ट, फिर डाउनी, कौन सा है? Downy mildew. तो अल्टरनेरिया ब्लाइट यहां पे आप पिक्चर देख रहे हैं, पिक्चर नंबर वन। मैंने आपको कहा था बच्चे हमेशा कि ब्लाइट कैसा होता है, ब्लाइट इक्वल होता है जब आप देखते हैं कोई भी लीव्स को जो ड्राई हो जाती है, तोड़ने के बाद अगर उसको सेपरेट रख दिया जाए तो वो आपको ड्राई दिखेगी, और सेम एज ऐसा ही होता है जैसे लगेगी लीव्स के कुछ कुछ पार्ट या कहीं कहीं से ड्राई हो गया है तो वो होता है blight disease. Common, clear. White rust, rust equal to dust, तो मोस्टली आप देख रहे हैं इसके ऊपर रस्ट देखने को आपको मिलता एल्बिडो कैंडिडा की वजह से। डाउनी मिल्ड्यू, लीव के लोअर सरफेस पे, डाउन का मतलब लोअर, लोअर सरफेस के ऊपर क्या देखने को मिलेगा? कॉटन लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और ये आईबीपीएस में इस तरह से पूछा था, cotton like structure can be seen on the lower part of the plant. अच्छा जी, मैंने देखा नहीं sir, what is the difference between the orthodox and अच्छा रिकैल्सीट्रेंट सीड्स के बीच में। अरे वाह, एंड आपने फिर आप ही ने दिया है, क्या नाम दिया है? कुकुम्बर।
ओके, क्या कुकुम्बर क्या पूछना चाह रहे हैं आप? जल्दी थोड़ा सा इसका बताइए, फिर क्लास के बाद में आपको ये एक्सप्लेन करता हूं मैं। पाउडरी मिल्ड्यू, पाउंड, पाउडरी मिल्ड्यू मतलब पाउडर, पाउडर मतलब व्हाइट टाइप का पाउडर, लेकिन लीफ के अपर सरफेस के, लीफ के अपर सरफेस पे जब आप देखेंगे पाउडर लाइक स्ट्रक्चर तो इसको बोला जाएगा पाउडर, मतलब आपको डस्ट की तरह देखने को मिलेगा। हम जनरली बॉडी पे पाउडर यूज नहीं करते तो उसकी तरह देखने को मिलेगा। Club root and stem rot blight, mostly club root और स्टेम मतलब तना क्या हो जाता है, सड़ जाता है, which is known as stem rot blight, mustard aphid के नाम से। तो ये कॉमन है, है ना। अगर आप नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट हैं तो आपको पता होगा जिस टाइम इसमें एफिड लगता है ना, हम रास्ता क्रॉस नहीं करते, मतलब जब भी चलते हैं बाइक वगैरह से तो वो अंदर पॉकेट में डलता रहेगा, चेहरे पे, बालों में, सभी जगह लगता रहेगा। तो वो किस, ये क्या होता है, एफिड। क्लियर। इसका साइंटिफिक नाम क्या है, लिपेफिस एराइसीमी। Mustard sawfly, then pea leaf miner, Bihar hairy caterpillar. मैंने कॉमन बोला था कि ये Bihar hairy caterpillar oil seed का कॉमन है और पल्सेस का कॉमन है। पेंटेड बग, ये पेंटेड बग मोस्टली कौन से फ्लावरिंग के बाद में और हार्वेस्टिंग के टाइम सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाला क्या है, क्रॉप है। क्लियर। ये हमारी हुई major crops. I hope clear हो गया होगा। क्लियर। मॉइस्चर कंटेंट हार्वेस्टिंग के टाइम 13, स्टोरेज के टाइम पे हमें लेस देन इसको कीजिएगा less than. Clear. Content for storage ये आपका 10 हो, थ्रेसिंग के टाइम पे 13 टू 14 और स्टोरेज के टाइम पे लेस देन 10% मॉइस्चर कंटेंट रिक्वायरमेंट होता है। क्रॉप ड्यूरेशन वैसे 90 से 140 होता है, लेकिन तोरिया की सिर्फ 75 से 90। तोरिया एक ऐसी क्रॉप है जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए यूज की जाती है। क्लियर। ये तीन हमारी कॉमन क्रॉप है, मेजर क्रॉप्स हैं जिसको हमने डिस्कस कर लिया। भैया सोयाबीन की बात करें और आगे अदर क्रॉप्स, तो ये फिर माइनर क्रॉप्स के अंदर आ जाती हैं। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा। प्लीज अगर सेशन अच्छा लगा तो शेयर लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर अच्छा नहीं लगा तो फिर क्या है ना, तो फिर जरूर कमेंट में जरूर छोड़ दीजिएगा कि अच्छा नहीं लगा, तो सुधारा जाएगा, है ना। यही तो चीज है, इसके अलावा और क्या हो सकता है। बिल्कुल, और ऐसा इंप्रूवमेंट करना भी चाहिए। मेन चीज ये है कि आपकी ख्वाहिश के अकॉर्डिंग हम काम करते हैं। तो ये चीज मैं ऑलवेज है ना अपने स्टूडेंट्स को भी कहता हूँ कि अगर कहीं मिस्टेक है, आपको लगता है, आई मीन आपको लगता है कि ये चीज इस तरह से समझ में नहीं आ रही, तो उसको इसके मेथड्स को जरूर चेंज किया जाएगा। बट आप जब बोलेंगे तब ये चीज पता चलेगी कि अगर कहीं कमी है, और जो पॉइंट ऑफ जिसको कहते हैं फीडबैक, पॉइंट ऑफ कहते हैं हम रिव्यू। क्लियर।
चलिए जी, होप क्लियर हो गया। तो क्या आप एक चीज मुझे फटाफट ये बताइए कि इसका नेक्स्ट वो करें, क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाई जाए। कल हम डिस्कस करेंगे पल्सेस क्रॉप को, ऑलमोस्ट पल्सेस क्रॉप को कल डिस्कस की जाएगी। भैया जिन कैंडिडेट्स को अगर ONLINE और ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करना है तो नए बैचेस चल चुके हैं, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मोस्टली ये कॉमन है ना, सारी मेजर क्रॉप माइनर क्रॉप्स हैं, बट हाँ लिटिल बिट इनका भी एक अच्छा खासा रोल होता है। मैंने कहा सीसेम एक जरूर इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, sesame which is known as गरीब का घी के नाम से जिसको जाना जाता है। तो चलिए कल मिलते हैं, see you tomorrow, take care. ठीक है, प्लीज शेयर जरूर कीजिएगा यार, है ना। जब कैंडिडेट एक बल्क में जब कैंडिडेट होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, तभी मजा आता है क्लास में। अभी बहुत अच्छा लग रहा है कि आप रिप्लाई दे रहे हो प्रॉपर तरीके से, लेकिन इंटरेस्ट उसका तभी आएगा। ठीक है, चलिए see you tomorrow, good night.